आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी करेला का एक बहुत ही एक स्वादिष्ट रेसिपी। इस करेला का सब्जी को आप रोटी के साथ या चा, चावल के साथ सर्व कर सकते हो। खासकर रोटी के साथ बहुत ही अच्छा लगता है खाने में। और इसे हम डीप फ्राई नहीं करेंगे, कुछ टाइप का भरवा करेला जैसे है, लेकिन शैलो फ्राई करेंगे हम। नमस्कार, मैं संयुक्ता, Cooking Fanatic चैनल में आप सबका स्वागत है। तो आइए ये रेसिपी देख लेते हैं। सबसे पहले मैंने ढाई सौ ग्राम करेला लिया है और इसे अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद हम करेला का जो डंठल है उसको काट के निकाल देंगे और नीचे का हिस्सा थोड़ा सा काट के बाहर फेंक देंगे। उसके बाद हम आधा आधा इंच के इस तरीके से हम काट कर लेंगे। सारे करेला को हम इस तरीके से काट कर लेंगे। मैंने ढाई सौ ग्राम करेला लिया है, उसके हिसाब से हम मसाला लिया है। आप ज़्यादा करेला लेना चाहते हो तो उसके हिसाब से मसाला का क्वांटिटी भी बढ़ा देना। अब करेला का अंदर का हिस्सा इस तरीके से हम काट के बाहर निकाल देंगे। सारे करेला का इस तरीके से हम बाहर निकाल देंगे। अंदर का जो बीज है वो हम इसके इस तरीके से बाहर निकाल लेंगे। सारे करेला को हम इस तरीके से काट कर लेंगे। तो गैस के ऊपर एक पैन चढ़ा देंगे, उसमें डाल देंगे दो से तीन टेबलस्पून तेल। और तेल जब गर्म हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून साबुत जीरा, वन टेबल स्पून हम डाल देंगे साबुत धनिया और डाल देंगे हम दस से बारह साबुत काली मिर्च और दो सूखी हुई लाल मिर्च तोड़े हुए। और इसे हम बिल्कुल हल्का फ्राई कर लेंगे। जब हल्का फ्राई हो जाएंगे तब हम इसमें डाल देंगे एक बड़ा साइज प्याज को बारीक चॉप कर लिया है। अगर आपके पास बड़ा प्याज ना हो तो दो मीडियम साइज के प्याज को आप चॉप कर लेना और इसे हम मीडियम फ्लेम पर रख के आँच को इसको फ्राई कर लेंगे। अब हम डाल देंगे आठ से नौ लहसुन की कलियाँ और इसके साथ हम इसे फ्राई कर लेंगे। और डाल देंगे हम हाफ टी स्पून हम डाल देंगे इसमें हल्दी पाउडर और प्याज के साथ फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा तेज़ आंच पर इस मसाले को फ्राई नहीं करना है, हल्का सा ही जस्ट इसे प्याज को हम फ्राई करेंगे। ऑलमोस्ट हमारा प्याज फ्राई हो चुका है। तो चलिए इसको एक बर्तन में निकाल के इसे ठंडा करके करने के बाद इसे हम पीस लेंगे। तो एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इसे ठंडा होने देंगे। जब तक ठंडा हो रहे तब तक हम दूसरी तैयारी कर लेते हैं। उसी पैन में हम डाल देंगे फिर से एक से दो टेबलस्पून तेल। तेल जब गर्म हो जाएंगे, जो करेला को हमने काट के रखा था उसको हम फ्राई करेंगे। जस्ट इसे हल्का सा फ्राई कर लेंगे, ज़्यादा डीप फ्राई नहीं करना है। इसमें डाल देंगे नमक और इसे हम फ्राई कर लेंगे।
तो चलिए इसे हम ढक देते हैं दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। बस दो से तीन मिनट बाद फिर से खोल के हम इसे फ्राई करेंगे। हल्का हल्का जस्ट इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए ऑलमोस्ट हमारा फ्राई हो चुका है। अब इसे निकल के रख देते हैं। अब तब तक जो प्याज हमने फ्राई करके रखा था वो ठंडा हो चुका है। अब मिक्सी जार लेंगे, उसमें ये प्याज फ्राई किया हुआ प्याज, लहसुन और जो साबुत जीरा, धनिया उसको हम डाल देते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे वन टेबल स्पून हम डाल देंगे इसमें सांभर मसाला और डाल देंगे लाल मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून और वन टेबल स्पून हम डाल देंगे इसमें इमली का पेस्ट और थोड़ा सा पानी डाल के बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लेंगे इसको। देखिए बिल्कुल फाइन पेस्ट बना लिया है। और आप पीसने के टाइम उसी टाइम आप नमक दे देना, मैंने नमक डालना भूल गया था इसलिए इस टाइम हमने नमक यूज कर रही हूँ। आप जिस टाइम प्याज पीस रहे हो उसी टाइम आप नमक डाल देना और अच्छे से पीस जाएंगे तो नमक मिक्सड हो जाएंगे। अब जो करेला को हमने फ्राई करके रखा था उसके अंदर एक थोड़ा थोड़ा करके हम मसाला डालते जाएंगे। और भरने के बाद करेला का इस तरीके से भरने के बाद जितना मसाला हमारा बचेंगे उसको हम फेंकेंगे नहीं, बचा के रखेंगे। तो बच गया तो मसाला अब रखना बाद में काम आएंगे। तो करेला सारे इस तरीके से हमने भर लिया है। अब गैस के ऊपर फिर से एक पैन चढ़ा देंगे, उसी पैन में हम डाल देंगे सरसों का तेल डाल देंगे दो से तीन टेबल स्पून। और आप अगर सरसों का तेल नहीं खाना चाहते हैं तो उसमें रिफाइंड ऑयल भी यूज कर सकते हो, लेकिन सरसों का तेल में बहुत बढ़िया टेस्ट आता है। तो आंच को आप मीडियम फ्लेम पर आके इस तरीके से भरवा करेला को हम रख देंगे सारे और इसे हम दोनों साइड अच्छे से फ्राई कर लेंगे। कोई भी सफ़र में आप रोटी के साथ एक भरवा करेला लेके जा सकते हो, बहुत ही अच्छा लगता है रोटी के साथ खाने में। दोनों साइड हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे इसे।
करेला हमारा अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब जो बचा हुआ मसाला था, मैंने एक टेबल स्पून हम मसाला बचा था, उसे हम इसके साथ करेला के साथ मिक्स कर देंगे। और ज़्यादा फ्राई करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि मसाला हमारा पहले से ही फ्राई हो चुका था, इसलिए थोड़ा सा इसके करेले के साथ मिक्स करके इसके निकाल लेंगे। तो चलिए फ्राई हो चुका है तो इसके प्लेटिंग कर लेते हैं। उम्मीद है रेसिपी आप लोग को ज़रूर पसंद आए होंगे। पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना।